Namaste Dosto, मैं हूं Swarup, आप देख रहे हैं Technical Swarup YouTube channel. दोस्तों इस वीडियो पर मैं बात करने वाला हूँ HP के 130 सीरीज के जितने भी प्रिंटर होता है उस प्रिंटर पर कौन सा toner use किया जाता है। दोस्तों HP के 130 सीरीज के सारे प्रिंटर पर एक ही कार्ट्रिज को यूज़ किया जाता है, तो यहाँ पर जरूर है कि एक ही toner को यूज़ किया जाएगा। दोस्तों मेरे पास है HP laser MFP 138fnw printer. दोस्तों आप लोग देख सकते हैं प्रिंटर कुछ ऐसा है। इसके ऊपर मैंने अलग से 2-3 वीडियो बना के रखा है, आप लोग चाहे तो वो वीडियोस देख सकते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन पर लिंक दे दिया है और ऊपर आई बटन पर भी लिंक दिया गया है। दोस्तों आप बात करते हैं कि इस प्रिंटर पर आपको कौन सा जो है toner use करना पड़ेगा। दोस्तों इस पर तो आप लोग जानते हैं कि 110A जो कार्ट्रिज है वो इनबिल्ट आता है, उसको आप रिप्लेस भी कर सकते हैं। दोस्तों इस प्रिंटर को खरीदने के बाद मेरे को सबसे पहले यही दिक्कत आया था कि इस प्रिंटर पर कौन सा toner use करूं। दोस्तों सबसे पहले बता देता हूं कि इस प्रिंटर पर आपको non Magnetic powder का यूज़ करना पड़ेगा। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर यूट्यूब पर और दोस्तों गूगल पर भी बहुत ज़्यादा सर्च किया था, लेकिन मेरे को अभी तक मतलब हल नहीं मिला कि कौन सा toner इस पर यूज़ करें। तो मैंने एक दोस्तों रिस्क लिया था कि तो कुछ ट्राई करने के लिए मैंने एक toner जो है ख़रीदा था नॉन मैग्नेटिक, जो सैमसंग का मतलब सैमसंग यूज़ प्रिंटर पर यूज़ किया जाता है। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि उस यही है दोस्तों जो आप लोग देख सकते हैं, ये दोस्तों GPS का एक non Magnetic toner है। इसको मैंने ख़रीदा था, इसको मैंने 2 बटल ख़रीदा था। उसका प्राइस मेरे को यहाँ पर लगभग 400 रुपये के आसपास मुझे मतलब 400 रुपये लगा था। तो दोस्तों इसको ख़रीदने के बाद दोस्तों इसको मैंने रिफिल किया था और देखा कि बहुत ही अच्छा क्वालिटी का पेंट भी आ रहा है। दोस्तों अभी आप लोग बोलेंगे कि इसका कॉस्ट तो बहुत ज़्यादा आ रहा है, एक बॉटल का प्राइस 200 रुपये का आसपास। तो दोस्तों इसका भी हल है। अमेजन पर आप लोग देख सकते हैं कि लगभग 1000 के आसपास ये जो GPS जो toner का एक कॉम्बो है उस पर आपको यहाँ पर 10 बोतल मिल जाएगा, मतलब 100 रुपये के आसपास आपको एक बोतल पड़ेगा। दोस्तों एक बोतल से आप बहुत ही आराम से आपके जो toner को एक बार फुल्ली रिफिल कर सकते हैं। तो दोस्तों इससे क्या होगा, मतलब आपका पैसा भी बहुत ज़्यादा बच जाएगा। अगर आप बाहर जाएंगे, बाहर किसी भी जगह से इसको रिफिल करवाते हैं तो वहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा पैसा चार्ज करेगा। दोस्तों इस वीडियो पर मैंने यही बताने की कोशिश किया है कि ये जो HP 130 printer जितने भी है, मतलब उस सीरीज के जितने भी प्रिंटर है उसके मतलब कार्ट्रिज पर कौन सा इंक यूज़ किया जा सकता है। तो आप चाहे तो किसी भी नॉन मैग्नेटिक इंक को मतलब ऑर्डर करके ट्राई कर सकते हैं, और चाहे तो आप इस GPS मतलब ये जो toner है इसको भी आप यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों ये जो वीडियो कोई मतलब प्रमोटेड मतलब कोई पैसा देके प्रमोशन नहीं करा है, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं आप लोगों को बता रहा हूँ।
दोस्तों आशा करता हूँ इस वीडियो को देख के समझ में आ चुका होगा कि HP के जितने भी 130 सीरीज के प्रिंटर है उस पर कौन सा toner use किया जाता है। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर कुछ ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही।